हम तो नरेंद्र मोदी को ही अपना मतलब पीएम के रूप में देखना चाहेंगे।
हाँ तो ये राहुल गांधी कहाँ जाएँगे फिर?
सर आप उनका वो कहाँ रहेंगे मेरे को नहीं पता। हम उनके बारे में कोई टीका टिप्पणी नहीं करना चाहते।
इंडिया के लिए बना नहीं वो बंदा Italy जाए अपनी नानी घर में घूमते रहे ठीक है? और कुछ भी भाषण देते रहे बेफुल बेफुल बेफुजल मतलब कुछ भी बोलना बेवजह।
आजकल तो हमारी जाति भी पूछ रहे हैं तुम पत्रकार किस जाति से आते हो तुम किस जाति से आते हो?
ये हिंदुस्तान को जातिवाद को लेकर के बांट रहे हैं।
जातियों में बांटने का फिर से एजेंडा इनका चालू हो गया। बांटो भाई बांटो पूरा बांटो सबको। फूट डालो शासन करो जो अंग्रेज़ लोग कर गए थे वो अब फिर से करना चालू कर रहे हैं इन लोग। बोलते हैं कि सब समाज एक है सब एक है बोलते हैं फिर उसका
Chhattisgarh में भी कहा था ना सरकार आएगी जातिगत जनगणना करवाएँगे।
बिल्कुल बोला था बिल्कुल बोला था। अब यहाँ पे हमारे यहाँ जातियों में बांटने की ज़रूरत ही नहीं है सब एक हो रहे हैं आप जाति में बांटना चाह रहे हो। लोग एक होना चाह रहे हैं आप ही आप ही बोलते हो यार समानता नहीं है भेदभाव हो रहा है। कभी कुछ बोल रहे हो कभी कुछ बोल रहे हो तो क्या वैल्यू रह जाएगा उस चीज़ का?
क्या नाम हुआ आप
रामगुलाल साहू नाम है मेरा Chhattisgarh.
कहाँ के रहने वाले हैं? Chhattisgarh के रहने वाले हैं। Chhattisgarh में अभी तो जो परिणाम आए थे तो एक्सपेक्टेड तो नहीं था कि बीजेपी सरकार बना लेगी वो सरकार बन गई वहाँ। तो अभी क्या लग रहा है अभी जो लोकसभा चुनाव आ रहा है?
पूरा ग्यारह के ग्यारह मोदी जी को जाएँगे।
ग्यारह के ग्यारह क्लीन स्वीप।
ग्यारह के ग्यारह। एकदम क्लीन स्वीप लिख के ले लो।
तो क्यों कांग्रेस को कुछ भी नहीं?
कांग्रेस के इसलिए कुछ नहीं क्योंकि ना अभी जो घोटाले निकल निकल के आ रहे हैं गोबर घोटाला हुआ है वहाँ पर पेंशन घोटाला हुआ है वहाँ पर अभी पाँच हज़ार करोड़ का शराब घोटाला हुआ है हमारे यहाँ Chhattisgarh में। तो ये पूरे घोटाले भी उजागर हो रहे हैं। एक गाय बताइए बावन हज़ार क्विंटल गोबर दे सकती है? ये घोटाला हमारे यहाँ हुआ है।
बीजेपी की गवर्नमेंट में विकास की लिस्ट आती है और कांग्रेस की जी मैं भी Chhattisgarh से बिलोंग करता हूँ।
आप भी Chhattisgarh से?
बीजेपी की जब गवर्नमेंट आती है ना तो वहाँ पे विकास की लिस्ट आती है और कांग्रेस की जब गवर्नमेंट आती है तो वहाँ पे भ्रष्टाचार की लिस्ट आती है। लोग।
अच्छा अभी वो धीरज साहू जो राज्यसभा सांसद उनके यहाँ से तीन सौ साढ़े तीन सौ करोड़ कैश मिला था।
तीन सौ पचासी करोड़ रुपया मिला था रांची से। वो बंदा है झारखंड का माफिया है वो रियली में।
हाँ
अतीक अहमद तो मर गया। हम चाहते कि ऐसे लोगों को क्योंकि ये देश के कैंसर है।
देश के लिए कैंसर है।
कैंसर है क्योंकि आम आदमी के गला घोट करके पैसा कमाया गया है और चोरी छुपे करके वह कर रहे हैं और घोटाला कर रहे हैं। ये कांग्रेस की बहुत गंदी छवि है और ऐसे लोगों को तो देश से निकाल देना चाहिए।
अच्छा आपने कहा कि मोदी सरकार को तीसरी बार आना चाहिए तो कांग्रेस कह रही है कि एक बार तो राहुल गांधी को मौका दो हमारे युवराज हैं वो।
सर वो पप्पू है युवराज नहीं है। <laughs> ठीक है? एक आदमी बावन साल में अभी भी बोलते हैं कि मेच्योर हो रहा है। बावन साल में आदमी बुढ़ा होते मेच्योर नहीं होता सर।
कांग्रेस तो ये कह रही है अब यात्रा निकाल रहे हैं तो मैच्योरिटी आ रही है उनमें।
वो आने दो कुछ भी करने दो जो मोदी है तो मुमकिन है। और मोदी देश को दस साल में आज कहाँ से कहाँ तीसरे पायदान पे हमारे अर्थव्यवस्था को ले गया सर।
अभी पाँच में बोला है तीसरी बार आएँगे तो तीसरे पर चले जाएँगे।
जिस दिन रामलला का उद्घाटन हुआ उस दिन चौथे नंबर पे आ गए थे, उसी, उसी दिन बाईस बाईस तारीख को। और अभी हम बिल्कुल नज़दीक हैं हम लोग तीसरे अर्थव्यवस्था की ओर। अब अमेरिका के बाद जो होगा हम लोग जस्ट दूसरे पे जाने वाले हैं। इतनी ज़बरदस्त हमारी मोदी जी के माध्यम से यहाँ पर विकास हो रहा है।
और वो भी कोरोना काल के बावजूद। जी, आप भी छत्तीस Chhattisgarh में कहाँ के रहने वाले हैं?
हाँ हम लोग दुर्ग दुर्ग Chhattisgarh से हैं। जी।
तो जो अभी विधानसभा के परिणाम आए, ये तो एक्सपेक्ट ही नहीं किया था किसी ने कि इतना खेला हो जाएगा वहाँ पर।
नहीं तो देखो होता क्या है कोई भी परिणाम जो है ना वो काम के ऊपर दिखता है।
हाँ।
काम के हिसाब से हर व्यक्ति ये सोच रहा था कि जिस प्रकार से जो भाजपा का जो जो अभी सरकार बना है ना वो आएगा ही आएगा हर किसी को पता था। भले वो साइलेंट रूप में ही रहा लेकिन हर किसी को पता था कि भाजपा ही बाजी मारेगा इस बार करके।
और उसके बाद विष्णुदेव साय, वो भी नाम नहीं चल रहा था कहीं कि उनको मुख्यमंत्री बनाया जाएगा।
नहीं तो ये भी जहाँ जहाँ देखा जाए तो मुख्यमंत्री को देखा जाए ना तो हर जगह सरप्राइज़ ही मिला है। और मोदी का देखा जाए तो सरप्राइज़ दिया है लेकिन सही दिया है सही दिया है।
सही दिया है। तो अभी लोकसभा में कितनी सीटें जीतने जा रही है बीजेपी?
ग्यारह ग्यारह का ग्यारह हाँ।
पूरे देश भर में?
देश भर में
चार सौ पार चार सौ पार।
चार सौ प्लस पार करेगा।
पक्का 400 पार।
मोदी जी कह रहे हैं 370 और एनडीए 400।
तो एनडीए एनडीए पूरा 400 पार। आ, जी बिल्कुल, रायपुर से मैं, राजधानी रायपुर, Chhattisgarh.
आप भी Chhattisgarh से हैं? पूरे सब के सब Chhattisgarh से आए हैं।
यस यस यस
एक फार्मर आए हैं हमारे बीच में।
किसान हैं आप? यहाँ आइए ना, यहाँ आइए। अच्छा, किस चीज की खेती करते हैं आप?
धान की खेती करते हैं सर।
Chhattisgarh में चावल, चावल बहुत वहाँ पे
चावल पैदा होता है ना।
धान का कटोरा कहा जाता है इसे।
धान का कटोरा।
धान के तो और अपना मुख्यमंत्री जी अभी इकतीस सौ रुपये में खरीद रहा है।
हाँ, बहुत ही खुशी है।
इसमें बहुत ही खुशी है किसान को।
अभी एक किसान आंदोलन भी चल रहा है, दूसरी बार शुरू हो गया है तीन सालों के अंदर। उसमें आप खुद किसान हैं, आपको क्या लग रहा है, वाकई में आंदोलन है क्या है ये?
नहीं, ये तो गलत लग रहा है। पंजाब पंजाब में ही थोड़ी किसान है, बाकी राज्यों वाले तो नहीं आए हैं।
खालिस्तानी है सब, सब खालिस्तानी है, खालिस्तानी है।
खालिस्तानी हो
देखो पिछले टाइम भी हुआ था तो वहाँ पे लाल किला में जाके झंडा उतार दिए थे। कोई भी देशभक्त जो है ना, या कोई भी यहाँ का किसान जो है जाके झंडा, तिरंगा झंडा नहीं उतारेगा, है ना, और दूसरा झंडा नहीं लगाएगा। खालिस्तानी है, इनका एजेंडा है, और वो भी चुनाव के टाइम पे हो रहा है, इसका मतलब टोटल एजेंडा है, है ना। और जितना भी वोट इन लोग बटोरना चाहते हैं, कई सारा वीडियो आता भी है, बहुत सारा चीज़ आ रहा है, कुछ नहीं होने वाला।
हाँ, वो तो आ ही रहा है, कह रहे हैं मोदी का ग्राफ नीचे करना है, बहुत चीजें।
बिल्कुल वो सारी चीज़ें आ रही, तो वो बिल्कुल फाल्स है इन लोग का, खालिस्तानियों का एजेंडा है, कुछ नहीं होने वाला है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। जनता जागरूक है, मीडिया जैसे आप लोग मीडिया में है वैसे ही हमारा जैसे सोशल मीडिया वगैरह भी बहुत एक्टिव चल रहा है, लोग अपने आप में समझदार होते जा रहे हैं। अब अब वो अनपढ़ वाला ज़माना नहीं रह गया है, है ना। पहले अनपढ़ वाला ज़माना होता था तो लोग समझ नहीं पाते थे, अब सब समझदार होते जा रहे हैं।
अच्छा, आप, आप किसान हैं, सा, साथ ही साथ अभी जो आपको बता दें, कल भी एक ट्रैक्टर रैली के लिए कहा गया राकेश टिकैत की तरफ से। अब इसमें रोज इनकी मांगे बदल रही हैं, दो हफ्ते होने जा रहे हैं, रोजाना मांगे। अब इनकी मांग ये है कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन से भारत जो है वो अलग हो जाए, वो एग्रीकल्चर सेक्टर में हट जाए भारत वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन से। अब ये मांग को लेकर कल ट्रैक्टर रैली राकेश टिकैत निकाल रहे थे।
वो गलत है सर, सरासर गलत है। उसको तो बिल्कुल मांग को नहीं हो सकते वो तो।
जब तक प्रधानमंत्री विचित्र मांग है एक तरह से हाँ।
ये विचित्र मांग है, एक तरह से विचित्र मांग है, विचित्र मांग है ये, क्योंकि दुनिया जो है विश्व को समाहित करके चलती है तभी विकसित होती है, है ना। और हम विकसित होने की जगह पे हम लोग अलग दिशा में जा रहे हैं। भाई विश्व के साथ जुड़ के रहेंगे तब हम विकसित होंगे ना, विश्व के साथ नहीं जुड़ेंगे तो कैसे विकसित होंगे? वर्ल्ड ट्रेड से हम हट जाएंगे तो हमारा क्या रह जाएगा, क्या कर लेंगे राकेश टिकैत जी अपना पूरे किसानों को क्या करवा लेंगे? ये गलत है, ट्रैक ही गलत है इनका, कुछ नहीं है। इनको क्या है, थोड़ा सा पॉलिटिक्स में जाना है, इसके लिए सारा खेल चल रहा है और कुछ भी नहीं है इनका,
पूरा पॉलिटिक्स का खेल चल रहा है।
जी जी बिल्कुल
पूरा पॉलिटिक्स है।
देश को भ्रमित कर रहे हैं सर ये लोग, देश को भ्रमित कर रहे हैं।
देश को भ्रमित
चुनाव के टाइम आते आते ही चुनाव के टाइम विधानसभा समय या लोकसभा समय ये पूरा देश को मीडिया के माध्यम से बरगला रहे हैं। और किसान क्या सिर्फ पंजाब में किसान होगा? वो भी समृद्ध किसान है। एक करोड़ दो करोड़ की मर्सिडीज में लगा करके ट्रॉली खींच के ला रहे हैं। अब बताइए इतना पैसा है और पैसा मांग रहे हैं, अब बताइए इतना पैसा कहाँ से आया? अंदर से फंडिंग चल रही है कोई ना कोई पॉलिटिकल पार्टी का, विपक्षी का। तो मैं आपको एक ही बात बोलूंगा,
एक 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 एक
पिछले किसान आंदोलन में पिछले किसान आंदोलन में वीडियो आया था जिसमें काजू बादाम सब बढ़िया मस्त बांटा जा रहा था, किसान बढ़िया खा रहे थे, इतने समृद्ध है।
चलिए वो तो खाते रहे, वो तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो बीच में अभी जैसे इस बार भी कुछ मांगे कि मोदी का ग्राफ बढ़ गया है, वो नीचे करना है, उनके नेता बोल रहे हैं वो चीज,
हाँ वो, वो भी आया, वो भी वीडियो आया है, उस टाइप का भी वीडियो आया है, उनका ग्राफ बढ़ा है उसको नीचे लाना है, क्या फायदा होगा इससे उनको? किसान अगर किसान है तब तो ये नहीं करेंगे ना, किसान को इन सब चीज़ों से क्या मतलब है? भाई आप राजनीति करना चाहते तो खुले मंच में राजनीति करो ना, एक मुखौटा लेके राजनीति करने से क्या फायदा है? खुले मंच में राजनीति करो, किसान का मुखौटा ले रहे हो, पूरे विश्व में पूरे किसान भरे हैं और पूरा भारत किसानों का देश है,
तो Chhattisgarh में कुछ इसका प्रभाव नहीं है किसान आंदोलन का, कुछ
कहीं कोई प्रभाव नहीं है, जीरो है एकदम, कोई प्रभाव, कोई प्रभाव नहीं उस चीज का।
कहीं कोई प्रभाव, कहीं कोई जीरो है।
किसान आंदोलन का कोई भी प्रभाव हमारे यहाँ नहीं है, क्योंकि हमारे Chhattisgarh में 90 परसेंट जो बिजनेस है वो किसानों पे आधारित है। और हम सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे पास एमएसपी जो है इक्कीस सौ रुपया है, हमारे यहाँ ऑटोमेटिक इकतीस सौ रुपये लिया जा रहा है धान का। ये बहुत बड़ी बात है, ग्यारह सौ रुपये एक्स्ट्रा हमको मिल रही है ऑटोमेटिकली। दूसरी बात है, समय में पैसा अकाउंट में आता है, डायरेक्ट सीधे अकाउंट में, कोई बीच में बिचौलिया नहीं है। बायोमेट्रिक से होता है सर, एक आदमी धांधली नहीं कर सकता। बायोमेट्रिक से खरीदी होती है, बाकायदा हर किसान की खरीदी होती है और इक्कीस क्विंटल धान लिया गया है। और बहुत शानदार हमारे यहाँ किसान उन्नति कर रहे हैं और बहुत तेजी से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। जी।
तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। जी जी आ, अच्छा, आप आप कहाँ से हैं सर?
सर मैं भी रायपुर से ही हूँ। छत जी जी।
रायपुर Chhattisgarh से हैं। तो अभी तो ज्यादा समय नहीं हुआ है सरकार बने, तो विष्णुदेव साय के आने के बाद क्या कुछ बदलाव नजर आ रहा है जनता को या नहीं?
सर सरकारें भी नई नई हैं और सीएम हैं वो भी नए हैं, तो कोई भी चीज़ हो शुरुआत अगर होती है तो नया सिरा से अगर शुरू किए तो शुरुआत तो सर थोड़ी सी वीक लगेगी। और वैसे भी भाजपा के शासन में ज़रूर हमारे सीएम जी हैं वो नए हैं, लेकिन हमारा जो पीएम है वो अनुभवी है और उनके मार्गदर्शन में जहाँ तक मेरी उम्मीद है कि Chhattisgarh चहुमुखी विकास करेगी।
तो अभी फिर से पीएम का भी चुनाव आ गया है अब, तो क्या है माहौल?
हाँ सर। जी सर, हम तो नरेंद्र मोदी को ही अपना मतलब पीएम के रूप में देखना चाहेंगे।
हाँ, तो ये राहुल गांधी कहाँ जाएँगे फिर?
सर आप उनका वो कहाँ रहेंगे मेरे को नहीं पता, हम उनके बारे में कोई टीका टिप्पणी नहीं करना चाहते।
इंडिया के लिए बना नहीं वो बंदा Italy जाए, अपने नानी घर में घूमते रहे, ठीक है, और कुछ भी भाषण देते रहे, बेफुल बेफुल बेफुजल मतलब कुछ भी बोलना बेवजह।
आजकल तो हमारी जाति भी पूछ रहे हैं तुम पत्रकार किस जाति से आते हो, तुम किस जाति से आते हो।
ये हिंदुस्तान को जातिवाद को लेकर के बांट रहे हैं।
जातियों में बांटने का फिर से एजेंडा इनका चालू हो गया, बांटो भाई बांटो, पूरा बांटो सबको, फूट डालो शासन करो। जो अंग्रेज लोग कर गए थे वो अब फिर से करना चालू कर रहे हैं इन लोग। बोलते हैं कि सब समाज एक है, सब एक है बोलते हैं, फिर
Chhattisgarh में भी कहा था ना सरकार आएगी जातिगत जनगणना करवाएँगे,
बोला था, बिल्कुल बोला था। अब यहाँ पे हमारे यहाँ जातियों में बांटने की जरूरत ही नहीं है, सब एक हो रहे हैं। आप जाति में बांटना चाह रहे हो, लोग एक होना चाह रहे हैं। आप ही आप ही बोलते हो यार समानता नहीं है, भेदभाव हो रहा है, कभी कुछ बोल रहे हो कभी कुछ बोल रहे हो, तो क्या वैल्यू रह जाएगा उस चीज़ का।
जी, आप भी Chhattisgarh से?
जी सर, मैं छत्तीसगढ़िया और पेमर छत्तीसगढ़िया। मैं छत्तीसगढ़ी में कुछ सबसे बढ़िया सर, छत्तीसगढ़िया सबसे बढ़िया।
छत्तीसगढ़िया सबसे बढ़िया, नाम हुआ आपका?
मोर नाम सुरेंद्र कुमार देवांगन हरे और मैं Chhattisgarh के रहवैया हरो, रिसाली दुर्ग में रहता हूँ मैं। हाँ।
अच्छा, आपका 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 क्या विचार है अभी जो चुनाव आ रहा है, क्या लग रहा है चुनाव में?
जबरदस्त और बहुत जबरदस्त परिणाम आई, काबर की जिस तरह से बीजेपी सरकार हमारे यहाँ नवा सरकार बने हैं, उनमें बहुत सुंदर और बहुत अच्छा विचार के आदमी हरे और बहुत अच्छा काम होही, बस यही कहना चाहता हूँ मैं। जय Chhattisgarh, जय हिंद, जय भारत।
राहुल गांधी को नहीं देंगे?
नहीं सर, उसके बारे में कुछ नहीं बोलना चाहता मैं। Thank you.
ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ,
हम लोग वही कहेंगे सर कि Chhattisgarh की बोली और Chhattisgarh का अन्न दोनों में मिठास है और मीठी बोल बोल के सबको जीता जा सकता है। सरकार वही बनाएँगे जो मीठी बात करेगा, जो कड़ी बात करेगा। कड़वा तो सर नीम का पत्ता हजम नहीं कर पाते लोग, बात कहाँ से हजम करेंगे। मैं एक बार वही कहूँगा, जो प्रेम की बात करेगा सरकार वही बनाएगा। प्रेम की बोली से बढ़कर दुनिया में कोई बोली है ही नहीं। जय भारत, जय Chhattisgarh,
जय हिंद,
जय हिंद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।